All india radio और राज्यसभा के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत। अगर all india radio के अंदर न्यूज़ की बात करें तो कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट बात करें तो देश देशांतर का अंदर दो का परसों का आर्टिकल है और पीएलआई स्कीम के बारे में, उसे डिस्कस करेंगे। कल संडे था, कुछ भी नहीं आया था। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ जो है हमारे पास, ये पीएलआई स्कीम के बारे में है। ये पीएलआई स्कीम आप अच्छी तरह से जानते हो, प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। मैन्युफैक्चरिंग वाली कंपनी को इंसेंटिव दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 फरवरी दो, दो हज़ार इक्कीस से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार विभाग नीति आयोग द्वारा उत्पादन से जुड़ी जो प्रोडक्शन होता है योजना यानी पीएलआई के बारे में एक वेबिनार को संबोधित करते हुए कहा कि पिछले छः सात सालों के दौरान मेक इन इंडिया को, किसको, मेक इन इंडिया को आगे बढ़ाने के लिए कई लेवल पर अनेक सफल प्रयास किए गए। प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव इसमें से एक, पीछे सरकार का मेन मकसद मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाना है। इस स्कीम में प्रोडक्शन का औसतन पाँच प्रतिशत है, पाँच percent. C F P L I scheme से ही आने वाले पाँच सालों में भारत में करीब 520 बिलियन, बिलियन डॉलर का प्रोडक्शन का अनुमान है। दुनिया भर के मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां का जो है सो हब बनाना, आगे घरेलू मार्केट को आगे बढ़ाना और एमएसएमई सेक्टर को साथ में लेते हुए जो कोर कॉम्पिटेंसी और एक्सपोर्ट ऑफ ग्लोबल प्रेजेंस का दायरा है उसको बढ़ाना है। अब यहाँ पर क्या है कि मोबाइल इलेक्ट्रॉनिक्स जो हम लोग यूज़ करते हैं, एक तो मोबाइल की बात की जा रही है यहाँ पर, दूसरी जो बात की रही है की जा रही है मेडिकल डिवाइसेज, जो एक्सरे वगैरह मशीन होते हैं, बहुत सारे मशीन्स आते हैं, महंगे आते हैं, तो अगर सरकार गवर्नमेंट उनको, उनको सब्सिडी देगी तो वो ज़्यादा बना पाएंगे और हॉस्पिटल्स को मिल पाएगा। ऐसा किया क्यों जा रहा है, ये प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव क्यों दिया जा रहा है? तो देखो, पहली बात प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, दूसरा बात एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए, तीसरा बात रोजगार बढ़ाने के लिए। देखो, हम कहते हैं कि हमारे पास डोमेस्टिक डिविडेंट है, डेमोक्रेटिक डिविडेंट है, मतलब हमारे पास युवा यंगस्टर की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है। अगर इनका उपयोग न करें तो क्या फ़ायदा है। एंटिसिपेटरी अप्रोच लेना पड़ेगा। कैपिटल से कैसे जॉब बढ़ेगा, कैपिटल से किस तरह से जॉब बढ़ेगा, इस पे वर्क करना होगा। इस बार बजट में 2 लाख करोड़ के आसपास दिया गया है, एक अच्छा पहल कह सकते हो गवर्नमेंट का। इस स्कीम को इंक्लूसिव बनाना पड़ेगा, तभी जाकर के कुछ हो सकता है। देखो, हमारे गवर्नमेंट के अंदर क्या है कि आपको याद होगा तो लेबर रिफॉर्म किया जा रहा है, अच्छी पहल है। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में हमारा स्थान अच्छा आ रहा है, एफडीआई हमारा बढ़ रहा है, टैक्स कॉरपोरेट सेक्टर वगैरह में हम लोग रिफॉर्म लाते रहते हैं, बैंक इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड लाया गया है।
अगर सेफ सिक्योर इन्वायरमेंट बनाया जाए तो पीएलआई स्कीम के ज़रिए मैन्युफैक्चरिंग को हम एक हब में तब्दीली ला कर सकते हैं। दूसरा जो सबसे बड़ा चीज़ क्या है कि आपको एक चीज़ ध्यान देना वाला देने वाला है, एक एक बात कि जो चाइना पे डिपेंडेंसी था, किस पे? चाइना पे। इस चाइना पे डिपेंडेंसी को पूरा विश्व चाहता है कम करना, तो अल्टरनेटिव मार्केट ढूंढ रहा है। तो भारत इसका फ़ायदा उठा करके मैन्युफैक्चरिंग हब बना के बाकी देशों को एक्सपोर्ट भी कर सकता है और उनके लिए एक नया रास्ता भी खोल सकता है और ग्लोबल लीडर में के बनने में एक अहम आप कंक्लूजन में इसको यूज़ कर सकते हो, भूमिका निभा सकता है। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.